साथियों नमस्कार। साथियों आनंद से रहिए और प्रकृति के साथ सुरक्षित रहिए। ये आज आप सामने जो देख रहे हैं ये कोलियस है, कोलियस का पौधा है और ये तो सबको मालूम ही है कि इसके पत्तों में ही सुंदरता होती है और ये कम से कम बारह तेरह प्रकार के आ रहे हैं, विभिन्न, बहुत ही सुंदर। जहाँ भी ये लग जाते हैं बहुत आकर्षण और इनकी छटा निराली होती है और ये बहुत ही आसानी से लग जाते हैं आपको कहीं भी किसी भी ऑफिस में और हर घर में इन ये मिलते हैं और इसका लगाना बहुत आसान है। और लगाने के लिए बस ये है कि आप इसको कटिंग बेस से इसका डेवलपमेंट होता है, बीज से भी होता है, लेकिन बीज से डेवलपमेंट काफ़ी टेढ़ा है और कटिंग से इसका डेवलपमेंट बहुत आसान है। और ये इतना सॉफ्ट होती हैं इनकी वो डालियाँ कि ये कहीं से भी थोड़ा सा भी अगर तेज आपने ऐसे छू दिया तो ये देखिए ये टूट गई। ये टूट गई तो आप ये समझिए कि ये बिल्कुल बेकार नहीं है, ये बहुत काम की है। इसको आप बस इसको कटिंग बना लीजिए और इसको लगा दीजिए। और ये बरसात का सीज़न चल रहा है और इस समय इसकी कटिंग बहुत ही आसानी से लग जाएगी। कटिंग की कटिंग लगाइए और साथ में इसको इस पौधे को जीवन भी दीजिए। ये इसलिए कि जितना अच्छी आप इसकी प्रूनिंग करेंगे, एक तो ये उतना ही सुंदर बनेगा, एक चीज़, और दूसरी चीज़ इसको जीवन मिलेगा। क्योंकि अगर आपने कटिंग और पंचिंग इसकी नहीं की तो ये देखिए इसके फूल सामने आ, आप देख लें। और यदि फूल आ गया और आपने फूल को समय से नहीं हटाया तो आपका पेड़ वहीं से सूखने लगेगा, वहीं सूखने लगेगा। तो इसको जीवन भी दीजिए और इसकी सुंदरता भी और बढ़ाइए। बस ये करना है आपको कि इसके ये फूल अगर निकल आया है तो आप इसको नीचे से काट दीजिए। देखिए मैंने नीचे से इसको तेज़ धारदार चीज़ से काट दिया। अब धारदार चीज़ जो भी हो उसको आज आजकल सैनिटाइज कर लीजिए। कोरोना ने घर घर में सैनिटाइजेशन पहुंचा ही दिया है, उसी का उपयोग करिए और अपने जो भी चाकू हो या कटर हो जिससे भी काटना हो उससे इसको साफ उससे काट लीजिए। और साधारण मतलब रेतीली बलुई मिट्टी हो, जैसे ये बलुई मिट्टी हमने बना ली है और इसी में इसको कटिंग को बड़े आराम से लगा लीजिए। कटिंग देखिए ये एक दूसरी वैरायटी है हमारे पास, ये भी बहुत सुंदर है। और बस इस तरह से कटिंग आप बना सकते हैं। बस कटिंग बना के और इसको इसी में बड़े आराम से छेद करके पहले मिट्टी में आप पानी डाल दें, थोड़ा गीला हो, और गीला हो तो उससे बड़े आराम से लग जाएगी। और प्रकृति की ही दी हुई चीज़ों को यूज़ करिए। ये देखिए हमारे पास एलोवेरा का वो रखा हुआ है पत्ता, और उसी से इसको, उसी का लिक्विड लगाइए इसमें। प्रकृति से प्रकृति का संरक्षण करिए, तभी तो रक्षा होगी। और ये देखिए आराम से ये लग गया। ये थोड़ा बड़ा है पत्ता, एक इसको भी काट दीजिए, क्योंकि जितना ये छोटा होगा, कटिंग आपकी जितनी छोटी होगी समझ लीजिए उतना ही अच्छा जल्दी इसमें जड़ आ जाएगी। एक ये हो गई और एक और लगा दीजिए, दो लग जाएँगे इस छोटे गमले में। ये लीजिए साहब, अलग-अलग कलर की और अलग-अलग उसकी दो लग गई। इस तरह इसका डेवलपमेंट हो गया, प्रोपोगेशन है यही। और ये ऐसा नहीं है, मैं आपको दिखा रहा हूँ कि मैंने बहुत ही अच्छा कटिंग के द्वारा ही ये लगाया है। ये देखिए, ये एक अलग वैरायटी है और ये कटिंग के द्वारा ही मैंने डेवलपमेंट की इसकी। और ये देखिए, ये, ये तो इसका तो उपयोग कर दिया इसमें, ये प्लास्टिक की बोतल का भी उपयोग किया, नहीं तो ये कहीं ना कहीं कचरा बनती, तो हमने इसका उपयोग कर दिया। और देखिए इसमें भी कटिंग लग गई। ये तो इसी की, इसी का पार्ट है, आ, क्योंकि गर्मी जब तेज़ धूप पड़ी थी अप्रैल में, तब जो है इसमें अचानक हम दो दिन पानी नहीं डाल पाए तो ये सूखने लगा। तो मुझे डर हुआ कि जो है कहीं सूख ना जाए, तो मैंने इसकी कटिंग लगा दी। यद्यपि गर्मी में नहीं लगाना चाहिए, लगाई और देखिए प्रैक्टिकल उसका सफल हुआ। अब ये सामने आप जो देख रहे हैं, इसमें देखिए ये फूल निकल रहा है। अब इसको बेहतर ये है कि इसको यहाँ से हम प्लग कर देंगे, ये लीजिए, और ये हमारी कटिंग भी बन जाएगी। और इसके मिट्टी में बस ये ध्यान रखिए कि मिट्टी में इसके जो है किसी भी तरह का वो ना हो पाए, ड्रेनेज सिस्टम अच्छा बना रहे। ड्रेनेज सिस्टम अच्छा बना रहेगा तो आप ये समझिए कि इसका फिर इसको विकास इसका अच्छा बना रहेगा। ये देखिए इस तरह से मिट्टी भुरभुरी मुलायम रखिए। और इसकी पौष्टिकता के लिए बस ज़्यादा केमिकल्स इसको पसंद नहीं है, केमिकल्स खाद कम से मतलब दीजिए ही मत, मैं तो ये कहूँगा। आप तो इसे काऊ डंग और वर्मी कंपोस्ट दीजिए समय समय पे, और इसकी गुड़ाई ज़रूर करते रहिए, क्योंकि कभी-कभी ये होता है जैसे प्लास्टिक का गमला है, ये वाला प्लास्टिक का गमला है हमारा, तो प्लास्टिक के गमले में हमेशा नमी ज़्यादा हो जाती है। तो नमी को मेंटेन करने के लिए और इसको सुरक्षित करने के लिए इसकी गुड़ाई करते रहिए, तो इसका डेवलपमेंट बहुत अच्छा होगा।
आशा है कि सभी चीज़ समझ में आ ही गई होगी और कोई चीज़ अगर रह गई है तो उसको कमेंट के माध्यम से हमसे शेयर करिए। दो चीज़ों से बस इसकी सुरक्षा करना है, तेज़ धूप और इसको डार्क वाली जगह ही मत रखिए। डार्क में भी अगर आप रख देंगे तो इसके पत्ते ख़राब हो जाते हैं और फिर इसका विकास रुक जाता है। तो बेहतर यह है कि इसको ब्राइट लाइट में रखिए और उसे इसका पेड़ों के नीचे रख दीजिए। देखिए पेड़ों के नीचे ये रखा हुआ है और बहुत अच्छा बढ़ता है, पूरा आसपास का स्थान को सुंदर बना देता है। तो इस तरह कोलियस का विकास करें और इसका संरक्षण करें। बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे चैनल से जुड़े रहें और जिससे और प्रकृति के बारे में अच्छी से अच्छी जानकारी प्राप्त होती रहे। Thank you, thank you.